ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्।
जयपुर माँ शक्ति। आज स्वाध्याय चिंतन का हमारे क्रमांक है 836 और आज हमारे बीच में है आदरणीय प्रोफेसर डॉक्टर R.K. Kalra साहब। और आज का जो विषय आपने लिया है एटेंडम, वो लिया है संसार की उत्पत्ति। किसी अपरिहार्य कार्यों के कारण हमारे आदरणीय डॉक्टर एस एस बोधरे साहब नहीं आ पा रहे हैं आज, और उनकी जगह आदरणीय प्रोफेसर डॉक्टर R.K. Kalra साहब ले रहे हैं। आप ज़्यादा समय नहीं लेते हुए आदरणीय डॉक्टर कालरा साहब से निवेदन करते हैं कि आज का उद्बोधन जारी करें। आदरणीय कालरा साहब।
ग्रुप के सभी सदस्यों के मेरा नमस्कार। इससे पहले कि शुरू करें और प्रार्थना करें परमात्मा के चरणों में। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम अस्तो मा सद्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्युर्मा अमृतम गमय। ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखाग् भवेत्। ओम शांति शांति शांति। ओम। आज का जो विषय अचानक लिया है वो है संसार की उत्पत्ति। जैनिज्म और बुद्धिज्म ये मानते हैं कि संसार सदा से है, ना इसे किसी ने बनाया है, न इसका कोई नाश ही कर सकता है। क्योंकि अगर संसार कोई बनाता तो बनाने वाला होता, अगर बनाने वाला होता तो एक पापी दिन भर पाप करता है, आके शाम को मंदिर में जल चढ़ा जाता है, प्रसाद चढ़ा जाता है, तो भगवान उसको दंड ना देता, वही रोक लेता। तू तो पाप करके आया, यहाँ पर क्या करने आ गया है, तू यहाँ मत आ। अगर भगवान होता तो मैं बुरे कर्म करने के बाद भी क्यों नहीं सजा पाता, और अगर भगवान होता तो सारे दुनिया का कल्याण कोई क्यों नहीं कर देता। आज आपस में भाई भाई लड़ रहे हैं। जो रशिया से अलग हुआ यूक्रेन, उसे ही रशिया आज अबोध बालकों को, वृद्धों को, असहायों को मार रहा है, तो भगवान सजा ना देता। उनका कहना है कि भगवान नहीं, ये अपने आप प्रकृति से है और हमेशा रहेगा, और सिर्फ अपने जो कर्म हैं वो कर्म ही हमको सुधार सकते हैं और कोई सुधार नहीं सकता। उन्होंने भगवान को अलग कर दिया। जैनिज्म ने, बुद्धिज्म ने अलग कर दिया, भगवान को नहीं मानता। लेकिन वैदिक कल्चर ये मानता है कि अगर एक घड़ा बनता है तो घड़ा बनने में उपादान कारण चाहिए, निमित्त कारण चाहिए, साधारण कारण चाहिए, तीनों कारण मिल करके तब उसके बाद घड़ा बनता, अपने आप नहीं बनता। अगर रोटी बनानी होती है तो उपादान कारण आटा चाहिए, बनाने वाली गृहिणी चाहिए, उसके बाद साधारण कारण है, निमित्त हो गई गृहिणी, उपादान हो गया आटा, उसके बाद जो बाकी साधारण कारण है, तवा है, चकला है, बेलन है, पानी है गूंदने के लिए, ये सब कुछ चाहिए। जब तक ये नहीं मिलेगा तब तक फुल्का नहीं बन सकता, रोटी नहीं बन सकती। सेम मैनर, इतने बड़ा ब्रह्मांड है, यूनिवर्स है, इसके बनाने वाला आखिर कोई तो होना चाहिए। और वो कहते हैं कि इसका बनाने वाला स्वयं ईश्वर है, भगवान नहीं, क्योंकि भगवान तो अवतार लेकर के आता है, बीच में नहीं भी रहता, अवतार चले जाते हैं, फिर कोई नहीं होता, सिर्फ उनके दिखाए मार्ग पे इंसान चलते हैं। तो ईश्वर जो है वो भगवान से अलग रखा गया कि ईश्वर जो है, ईश्वर रचना करता है। तो इसी सिलसिले में कुछ लोग एटम के अचानक फूटने की थ्योरी को कहते हैं कि उससे संसार अचानक निकला। लेकिन ऐतरेय उपनिषद का ऋषि अत्रि, उनका ये मानना है कि आरंभ में जब भी संसार बना, दो अरब साल पहले या सौ करोड़ अस्सी, सौ, एक अरब अस्सी करोड़ साल हुए, जब भी संसार बना तब और कोई नहीं था, कोई संकल्प करने वाला, सोचने वाला, चिंतन करने वाला कोई नहीं था, एक ईश्वर ही था, एक मेव अद्वितीयम ब्रह्म, केवल ईश्वर ही था, ईश्वर का कोई नहीं था। ईश्वर ने वो भी निराकार सत्ता के रूप में, और निराकार सत्ता प्रकृति सारी अव्यक्त थी। ये जैनिज्म का कहना ये है, कुछ ऐसे सवाल है जिसलिए उन्होंने भगवान को अलग कर दिया, जैनिज्म ने अलग कर दिया, और जिसने फिर आकर के वैदिक संस्कृति को दबा दिया। एक तो ये था कि इन लोगों ने कहा कि ईश्वर जो है, प्रकृति जो है, ये प्रकृति किसी ने बनाई नहीं, हमेशा के लिए है। और दूसरा अव्यक्त जो प्रश्न है, जिन प्रश्नों का जवाब हो ही नहीं सकता, जो अवैयाकृत प्रश्न है, जैसे संसार कहाँ से आया, संसार किसने बनाया, संसार पहले था या नहीं था, आत्मा है या नहीं है, भगवान है या नहीं है। बोला जब से सृष्टि बनी है तब से सवाल उठाए जाते रहे और आज तक सोल्यूशन कोई मिला ही नहीं है और ना इसका सोल्यूशन मिलेगा। भगवान हम कहाँ से आए हैं, भगवान कहाँ है, हम कहाँ जाएंगे, या संसार की रचना कैसे हुई, ईश्वर है कि नहीं है। बोला ये सारे अव्यक्त प्रश्न हैं, अनइंटरप्रेटेबल हैं, इनका कोई जवाब आज तक नहीं मिला और ना ही मिलने की आशा कोई, ना ही मिलेगा। तो इन सवालों का अलग कर दो, भगवान का किस्सा उठाओ ही नहीं। भगवान कोई नहीं, सिर्फ हमारा कर्म है जो हम करेंगे उसके आधार पर अपने आप को बना लेंगे। अच्छे कर्म अगर मैं करता हूँ तो अच्छा ही फल मिलेगा, और बुरे करते हैं बुरा मिलेगा। क्योंकि अगर मैं कीकर बोता हूँ, भगवान से प्रार्थना, भगवान इसको आम बना दे, तो लाख कोशिश कर ले भगवान कर ही नहीं सकता। और दूसरा, अगर मैं आम बोता हूँ, पचास गालियां देता हूँ भगवान को, कहूँ तो उसको बना ले, कीकर बना सकता है तो नहीं बना सकता। बोले अगर भगवान होता और सबका भला करने वाला होता, कल्याणकारी होता, कल्याण में होता, तो ये सब कर देता। एक दुखी कई सालों से बीमार है, कह रहा मुझे ठीक कर दे प्रभु, उपासक अच्छा भगवान का, लेकर नहीं करता। दूसरा जो है धनाढ्य है, कभी उसने पुण्य किए ही नहीं। तो ईश्वर रूपी व्यवस्था को निकाल दो, निकाल दिया। लेकिन वैदिक संस्कृति मानती है, सनातन धर्म मानता है कि ईश्वर ही केवल करने वाला है। तो ऐतरेय उपनिषद का ऋषि ये मानता है कि केवल आरंभ में ईश्वर था और ईश्वर ने कल्पना की। ईश्वर कल्पना करने से कुछ होता भी नहीं है। साकार कुछ करे तो कर सकते हैं, निराकार तो कुछ करते ही नहीं है।
तो उन्होंने प्रार्थना की, तप किया और कई वर्षों के तप के बाद, घोर तप के बाद एक साकार रूप उत्पन्न किया जिससे कहा संसार की रचना करो। और वो जो था वो निराकार का हिरण्यमय गर्भ रूप था, स्वयं ब्रह्मापति थे, क्योंकि ब्रह्मा स्वयं कहते हैं कि मेरी उत्पत्ति जल से हुई है, कमल से हुई है, नाभि से हुई है, और अपने जन्म के बाद स्वयं नीचे जाकर ये देखना चाहते थे मैं कहाँ से आया हूँ। अंदर घुसते गए, जाते गए, जाते, पर कोई उसका फल नहीं मिला। तो उन्होंने आदेश दिया, आदेश हुआ, आदेश क्या मन में संकल्प आया कि संसार की रचना करनी है। ईश्वर निराकार ने ही कोई इंस्पायरेशन दिया कि उनके मन में संकल्प आया संसार की रचना करूं। तो संसार की रचना करने के लिए कोई अपोजिट सेक्स चाहिए, महिला चाहिए। तो उत्पत्ति करने के लिए जब तक दोनों का आपस में मिलन नहीं होगा संसार की रचना हो नहीं सकती, जो बायोलॉजिकल दृष्टिकोण से सही भी है। उन्होंने सबसे पहले मनु और शतरूपा को जन्म दिया और जन्म देने के बाद उन्होंने ये संकल्प किया कि संसार की रचना की करो। संसार इस तरह से बढ़ता चला गया। अब ईश्वर ने कल्पना की कि संसार तो मैंने बना दिया है, लोक तो मैंने बना दिए हैं कि लोगों की रचना करूं ताकि लोग जो हैं अगर हैं तो अपने पुण्य और पाप कर्मों का फल भोगने के लिए संसार लोग बनने चाहिए। तो लोगों की रचना करने के लोग बना दिया, उत्पत्ति बढ़ती गई। तो उन्होंने कहा ठीक है, मैं लोक तो बना दिए हैं और अब विभिन्न जो लोक बने हैं, चार लोक बनाए। एक तो मर, मरीचि, अंतरिक्ष और जल। यानी धरती के नीचे जल है, जल लोक बनाया। मृत्यु लोक जिसको हम मर लोक कहते हैं, फिर उसके ऊपर ये संसार पृथ्वी जो है, मरलोक है, मृत्युलोक है, मरीचि लोक है, इसके ऊपर अंब बनाया। अंब का मतलब यह है कि स्वयं अंतरिक्ष और इसके ऊपर के लोग, जिसको द्योलोक कहा गया, महातप, महालोक, जनालोक, तपालोक, सत्यलोक इत्यादि। तो उन्होंने इस तरह से जल, मर, अंब और द्योलोक इनकी रचना की। तो रचना करने के बाद संकल्प किया कि अब मैंने रचना तो कर दी है, अब इस रचना के बाद इन लोगों का लोकपाल भी कोई होना चाहिए। अगर इनके लोकपाल ना हुए, इनके व्यवस्थापक ना हुए, तो इनकी रचना का फायदा कि ये संसार चलेगा कैसे? तो लोकपालों की रचना की। लोकपालों की रचना करके उनके अंदर फिर भूख प्यास उत्पन्न कर दी, ताकि भूख प्यास लगेगी तो कुछ ये करेंगे। जब भूख प्यास इनमें जगी तो भूख प्यास जगने के बाद इनसे कहा गया, जब उन्होंने रिक्वेस्ट किया, ये हमारे निर्माता, ए बनाने वाले, तो उन्हें लोकपालों की व्यवस्था कर दी लोगों की रक्षा करने के लिए, पर हमें जो भूख प्यास लगी है उन भूख प्यास का इंतजाम कैसे होगा? हमें कोई खाने के लिए अनाज चाहिए भूख मिटाने के लिए, प्यास मिटाने के लिए पानी की व्यवस्था चाहिए, और ऐसा स्थान चाहिए जिसमें हम बैठ करके भोजन कर सकें और विश्राम कर सकें। उनकी प्रार्थना को सुनकर के ब्रह्मा जी के मन में आया कि जब इनकी रचना की है, इनको भूख भूख प्यास लगी है, तो मैं कुछ खाने का इंतजाम करूं। तो स्वयं ही संकल्प करता है, स्वयं ही करता है आगे तब करके उन्होंने अनाज की व्यवस्था की। और अनाज की व्यवस्था जब की तो अनाज की व्यवस्था करने के बाद उसे कहा इन देवताओं से, लोकपालों से कि अनाज को पकड़ लो, पर उससे पहले रहने की व्यवस्था करने के लिए कहा कि हम कहाँ रहें। भगवान आपने बना दिया, पर हम कहाँ बैठ करके भोजन करें, कोई स्थान तो दो। ये सोच करके साकार ने गाय का रूप बनाया, गाय बनाई, बोले ये गाय का शरीर बनाया है, इस गाय के शरीर में अपना अपना स्थान आप ढूंढ लो। तो उन्होंने लोकपाल उनका नहीं महाराज, ये हमारे लायक नहीं, गाय का शरीर हमें उपयुक्त नहीं है। तो फिर दूसरी व्यवस्था की गई, घोड़े का शरीर बनाया गया। फिर लोकपालों ने कहा नहीं, घोड़े का शरीर हमको उपयुक्त नहीं है, ये मुनासिब नहीं है। भगवान ने फिर मनुष्य का रूप बनाया। मनुष्य का रूप बनाते ही सारे लोकपाल खुश हो गए, सारे देवता खुश हो गए। महाराज ये हमारे लिए ठीक उपयुक्त है। तो उनका ठीक है, तुम अपना अपना स्थान इसमें ढूंढ लो। और सबने अपना अपना स्थान ढूंढ लिया। दिशाओं से कहा, क्योंकि जो बनाया उसके बाद उनसे जब और कुरेदा गया और आगे विदोहन किया गया, उन्होंने कहा कि जो दिशाएं हैं वो कान प्रकट हुए, बोले कानों में स्थान बना लो जो जिसके उपयुक्त है। तो दिशाओं ने कानों में स्थान ले लिया, जिससे फिरोज की उपज हुई। फिर इसी तरह से आंखों में आंखों में अग्नि ने रूप ले लिया, मन में चंद्रमा ने आकर के स्थान ले लिया। जो जिसके लिए उपयुक्त था वो स्थान उन्होंने अपना अपना चुन लिया। अब भूख और प्यास बोले कि हमारा स्थान क्या है? बोले तुम्हारा स्थान जहां ये रहेंगे उसमें सब में तुम्हारा स्थान आधा आधा मिलेगा, जो भी जहां रहेगा तुम्हें स्थान मिलेगा। तो ऋषि अत्रेय लिखते हैं, इसके बाद इन्होंने उस अनाज को जब देखा और खाने के लिए दौड़े, अनाज आगे भागा के तो मुझे खा जाएंगे। <clears throat> तो इन्होंने उसको आंखों से पकड़ना चाहा कि अनाज को आंखों से पकड़ ले, आंखों से नहीं पकड़ सके, क्योंकि अगर ये आंखों से पकड़ लेते तो आगे जब भी कभी भूख प्यास लगती तो ये आंखों से केवल देखने मात्र से तृप्त हो जाते।
नहीं पकड़ सके। उसके बाद फिर कानों से पकड़ने की कोशिश की, नहीं पकड़ सके, क्योंकि अगर ये कानों से पकड़ लेते तो भविष्य में जब किसी को भूख प्यास लगती तो खाने का श्रवण कहीं से सुन लेता, वो इसकी प्यास बुझ जाती, नहीं पकड़ सके। फिर नाक से पकड़ने की कोशिश की, नाक से पकड़ने की कोशिश की, भाई किसी तरह से सूंघ के काम चल जाए, नहीं पकड़ सका, क्योंकि अगर इस नाक से पकड़ लिया होता तो ऋषि लिखते हैं तो फिर तो केवल सुगंध लेकर के सामने परांठा बन रहा है, सब्जी बन रही है, उसको सुगंध करके, उसको सूंघ करके नाक से तृप्त हो गया होता, इंसान ऐसा नहीं हो सकता। फिर वाणी से पकड़ने की कोशिश की तो उसके बाद वाणी से ना पकड़ सका। क्यों? क्योंकि अगर वाणी से पकड़ सकते तो फिर तो भूख भूख प्यास प्यास कहते कहते ही इनकी भूख मिट जाती, प्यास मिट जाती। फिर मुंह से पकड़ने की कोशिश की, तब भी नहीं पकड़ सके, क्योंकि अगर ऐसा होता केवल मुंह से मुंह हिला करके जेस्चर खाने का बना करके, पीने का जेस्चर बना करके भूख प्यास मिट गई होती। उसके बाद इन्होंने इसे प्राणों से पकड़ना चाहा तो प्राण में भी प्राण, व्यान, समान, उदान इनसे ना पकड़ सके, अपान प्राण से पकड़ लिया। अपान प्राण से पकड़ने का मतलब ये हुआ कि ये जो भी चाहेंगे खा लें, पी लें, लेकिन अल्टीमेटली एक अपान ही ऐसा रास्ता है जिसके रास्ते ये मल द्वार से, मूत्र द्वार से, चूंकि अपान जो है ये नीचे के हिस्से में काम करता है, नाभि के नीचे अपान वायु है, छाती के ऊपर प्राण वायु है, और उसकी छाती से लेकर के नाभि तक समान वायु है, व्यान वायु हड्डियों को चलाता है, तो ऐसे ही उदान वायु है गले से ऊपर। उसके बाद जो नीचे का हिस्सा अपान वायु है वो नाभि से नीचे का सारा सामान अपान वायु के जिम्मे है, तो अपान वायु से पकड़ सके, अपान प्राण से इन्होंने पकड़ लिया और प्राणों से ही वायु का निर्माण हुआ। इस तरह से इन्होंने विभिन्न लोकपालों की और लोकपालों की व्यवस्था, मनुष्य खाने पीने की व्यवस्था की। और इस सब के बाद इनको यह मालूम पड़ा कि केवल एकमात्र आत्मा जिसको हम परमात्मा में कहते हैं, क्योंकि परमात्मा कोई चीज नहीं, आत्मा ही सर्वत्र, आत्मा ही सर्वव्यापक, आत्मा ही सर्वशक्तिमान है, जो शरीर में आकर के, शरीर में आकर के जीवात्मा बन गई और शरीर के बाहर यही परमात्मा है। इसीलिए अगर शरीर रूपी ये दीवार ना रहे, ये शरीर रूपी रचना अगर नहीं है, तो आत्मा परमात्मा के अंदर अंतर करना कठिन है, क्योंकि जो आत्मा की विशेषताएं हैं, आत्मा अनंत है, शरीर के अंदर आके बेशक जीवात्मा बन के सीमित हो गई है, लेकिन आत्मा अनंत है, सर्वव्यापक है, अकर्मा है, ये उत्पन्न नहीं होता, मरता नहीं, हवा इसको उड़ाती नहीं, पानी गीला नहीं करता, वायु से सुखाती नहीं। तो आत्मा ही केवल सत्य है और कुछ सत्य नहीं। तो ब्रह्म में केवल आत्मा ही थी, आत्मा ही था और अब भी आत्मा है और आत्मा ही आगे चल करके सर्वत्र व्याप्त रहने वाला है। तो कुल मिला के जो निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है, जो थ्योरी दी गई वो इस ऋषि के मुताबिक ये था कि स्वयं ब्रह्म ने इसका निर्माण किया। और चूंकि हर संसार की वस्तु जो है वो पुरानी होती है, विनाश को जाती है, क्योंकि एक पुल बना है, वो अगर पुल यमुना के ऊपर, वो अगर पुल डेढ़ सौ साल पुराना हो गया है, जर्जर होने की अवस्था में है, तो उसे काल ने पुराना कर दिया। तो काल किसी को भी छोड़ता नहीं, केवल आत्मा अकाल है, अकाल को काल पकड़ता नहीं। अकाल तो काल से बाहर चला गया, तो अकाल ही महाकाल है, कालों का काल है। तो स्वयं आत्मा अर्थात परमात्मा अर्थात ब्रह्म, यही एक ऐसी सत्ता है जो समय के साथ साथ चीजों को पुराना कर देती है, अंत में अपने अंदर लय कर लेती है, प्रकृति में लय हो जाता है और प्रकृति फिर समय पा करके वो अव्यक्त अवस्था चली जाती है और उस अवस्था में केवल एक ईश्वर ही रहता है और ईश्वर ही फिर संसार की रचना करता है। तो रचनाकार या विनाशकारी स्वयं प्रभु रचनाकार हैं, ये रचना बनते हैं, ये रचना बनाते हैं और ये रचना खत्म कर देते हैं। यानी रचना बनाना भी, रचना बनी भी इससे है, बनाने वाला भी यही है, विनाशकारी भी यही है और अंत में यही रहेगा। बाकी जो व्यक्त है सब अव्यक्त में चला जाएगा। तो सृष्टि <coughs> बनी है, कई बार बनी और कई बार बिगड़ी है। ये हमारे सनातन धर्म का मत है। बेशक हिंदू धर्म कोई चीज़ नहीं है, क्योंकि सिंधु के इधर रहने वाले बाद में हिंदू कहलाए, तो अंत प्रारंभ में केवल सनातन या वैदिक संस्कृति ही है, जो हालांकि वैदिक संस्कृति के साथ साथ जैनिज्म ये कहता है, जैन धर्म ये कहता है कि ऋषभ देव, हमारा जो ऋग्वेद है, ऋग्वेद की जो ऋचाएं हैं उनमें कम से कम इकतालीस ऋचाएं ऐसी हैं, वो ऋचाएं ऋग्वेद में हैं जो ऋषभ ऋषभ मुनि से जुड़ी हुई हैं। क्योंकि किसी भी काल की जब आप पहचान करते हैं, कोई काल कितना पुराना है, कोई धर्म कितना पुराना है, तो उसके लिए लिटरेचर, साहित्य जो अवेलेबल उसको देखना पड़ता है, विभिन्न लोगों के जो आलेख हैं, शोध पत्र, उनको देखना पड़ता है, या आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट की चीज़ें उन्होंने खोजी हैं उनको देखना पड़ता है। तो इन सब आधारों को देखने के बाद कई शोध ग्रंथ लिखे गए जो इस बात को इंगित करते हैं कि पहले जैन मुनि जो थे ऋषभ देव थे और वेदों के काल से हैं, और ऋषभ देव की जो संतान थी उनमें एक संतान भरत थी, जिनके नाम पर भारतवर्ष भारतवर्ष भारत का नाम रखा गया। और स्वयं ऋषभदेव महान ऋषि नादी के बेटे थे, जिनके सौ संतानों में से एक ऋषभ देव, बाकी सब अपने अपने कामों में लग गए। ऋषभ देव एक ऐसे थे जो महान ज्ञानी, ब्रह्म ज्ञान, ब्रह्म को तो मानते नहीं ये, जो अपने कर्मों के आधार पर स्वयं भगवान बन गए। भगवान की कल्पना है, भगवान आत्मा ही भगवान बन जाती है, लेकिन भगवान परमात्मा के रूप में इनका नहीं है, इन्होंने इसके नकार दिया। तो आत्मा ही स्वयं परमात्मा बन जाता है, ये इनकी कल्पना। तो ऋषभ देव जो हैं, उपलब्ध साहित्य के आधार पर, कल्चर के आमन आलेखों के आधार पर, शोध ग्रंथों के आधार पर, यद्यपि वैदिक साहित्य जो है ये उपनिषदों को, वेदों को और स्मृति को पवित्र मानता है, जबकि जैनी लोग जो हैं वो आगम और सूत्र ग्रंथों को अपना पवित्र मानते हैं, इनके ऊपर चलन रखते हैं। तो कुल मिला के कहा जा सकता है कि हमारी वैदिक संस्कृति में, सनातन संस्कृति में ईश्वर की कल्पना है, ईश्वर ने संसार की रचना की है और ईश्वर संसार का रचयिता है। ये अंत में था, ये प्रारंभ में था, ये वर्तमान में है। ये पूरी प्रकृति प्रभु प्रभु का ही प्रभु का ही विस्तृत रूप है, इसी का ही मैनिफेस्टेशन है। प्रकृति कहती है कि मैं हूँ ईश्वर के मैनिफेस्टेशन के रूप में, मुझे देख के कोई इसकी कल्पना करता है कि बनाने वाला है। तो ईश्वर की जो प्रकटीकरण है वो प्रकृति को देखकर है। प्रकृति का आधार है स्वयं ईश्वर है, क्योंकि प्रकृति ईश्वर के बिना कहाँ एग्जिस्ट कर सकती है। तो प्रकृति का आधार ईश्वर है, ईश्वर का मैनिफेस्टेशन प्रकृति है। दोनों ओत-प्रोत हैं, इंटरमिंगलिंग है, इनको अलग कर पाना संभव नहीं। तो ये रचना जो ये ये जो विस्तार दिया है, ये ऐतरेय उपनिषद। तो ऐतरेय उपनिषद में तीन अध्याय हैं। पहले अध्याय में खंड वन टू थ्री है। खंड वन में लोकों की रचना, खंड टू में लोकपालों की रचना, खंड थ्री में उनके लिए व्यवस्था करना। उसके बाद <coughs> दूसरा और तीसरा अध्याय जो है <coughs> वो ईश्वर की स्तुति स्तुति, ईश्वर की महिमा, इसके होने का प्रमाण सिद्ध करता है। तो कुल मिलाकर के आज के विषय का यही मैं विश्राम, विषय को विश्राम देता हूँ और आप सब संतों को पेशेंट हियरिंग के लिए धन्यवाद देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद आदरणीय प्रोफेसर डॉक्टर R.K. Kalra साहब। आज आपने एटेंडम डॉक्टर एस एस भदौरिया साहब के ना आने पे क्लास ली, उसके लिए बहुत बहुत साधुवाद। बाद में हमारे दोस्त सब हमारे वागीश जी बोलेंगे, और किसी को कोई जिज्ञासा हो तो आदरणीय प्रोफेसर डॉक्टर कालरा साहब से पूछ सकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, बड़ा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट लिया आपने। ये ब- मैं पहले भी बहुत बार पढ़ा है, दोबारा कुछ कुछ एक दिनों से फिर दोबारा पढ़ रहा था। ये ये स्वामी दयानंद के संस्कारों पर ये जिस सत्यार्थ प्रकाश का ये अष्टम सम- समुल्लास में है, ईश्वर ये, ये, इस सृष्टि उत्पत्ति, ये आ, हाँ, आठवां समुल्लास ये सृष्टि उत्पत्ति के बारे में ही है।
कारण कारण का
<laughs> आपने तो पढ़ा ही होगा वो। आप, आप कहा, कहा, काफी आपका रेफरेंस उसी से दिया हुआ आपने बहुत, जैसे आपने तैत्तिरीय उपनिषद, उसने स्टार्टिंग ही तैत्तिरीय उपनिषद से किया है, है? तो उसमें आपने काफी जगह किया है, वही एक वो नहीं है जो बाकी तो सब कुछ वही है, मैं सुना भी दूंगा आपको कि जो आपको गाय का घोड़ा का कहा वो कहीं जिक्र नहीं है, वो पता नहीं आपने पुराणों से लिया है वो।
नहीं, ऐतरेय उपनिषद उसमें है। अगर आप ऐतरेय उपनिषद को पढ़ के देखेंगे उसमें ये
अच्छा, तैत्तिरीय उपनिषद मैं सेपरेट पढ़ लूंगा, है, क्योंकि, क्योंकि वो वैदिक द-, ए, द-, उसके मुताबिक ये ऐसी कहीं कथाएं लिखी नहीं हुई उन्होंने कहीं, मैं, मैं वेद संगत नहीं है वो, किसी ऋग्वेद या उस संगत नहीं है।
ऐसा है। हाँ जी। हम्म। वो तो सारा सब उपनिषदों का सार है जो मतलब उसमें है, जो उन्होंने लिखा स्वामी जी ने।
हाँ
बाकी वो अलग अलग उपनिषद जो है उनमें उसमें ऐतरेय उपनिषद में वर्णन है।
अच्छा, मैं उपदेश पढ़ लूंगा। मैं कुछ एक इस पे से सत्यार्थ प्रकाश से कुछ एक कुछ एक वाक्य सुना देता हूँ, उससे आ, आपका जो बोला हुआ और, और क्लियर हो जाएगा।
बिल्कुल
है यहाँ पे लिखा है, जिस प्रकार ये, ये सब जगत सृष्टि से पहले अंधकार से आवृत रात्रि रूप के जन्म के अयोग्य आकाश रूप सब जगत तुच्छ था, सब परमात्मा के सम्मुख एक दशा था।
होगा, सत्य है,
जो सूर्य उस पे आ, आगे मैं सुनाता हूँ जगत के कारण कितने होते हैं। ये आ, ये जो आपने बताया था ना प्रकृति का, अच्छा सबसे पहले बोला ये जगत परमेश्वर से उत्पन्न हुआ या अन्य से, उसका उत्तर देते हैं निमित्त कारण परमात्मा से उत्पन्न हुआ है, परंतु उसका उत्पादन कारण प्रकृति है।
बेशक सत्य।
हाँ, वो भी आपने कहा। अगला प्रश्न करता है क्या प्रकृति परमेश्वर से उत्पन्न नहीं की? प्रकृति क्या परमेश्वर ने उत्पन्न नहीं की? नहीं, वह अनादि है। प्रकृति अनादि है। यहाँ पर, परमेश्वर अनादि ने कहा, यहाँ प्रकृति अनादि है। क्या प्रकृति परमेश्वर से उत्पन्न की? नहीं, वह अनादि है। अगला प्रश्न होता है, अनादि किसको कहते हैं? कितने पदा, पदार्थ अनादि हैं? उत्तर है ईश्वर, जीव और जगत का कारण ये तीन अनादि हैं। इसमें प्रमाण क्या है? प्रमाण ऋग्वेद का उन्होंने मंडल एक का दिया हुआ है। वो प्रमाण है जो ब्रह्म और जीव दोनों चेतना जो पालानादि गुणों से युक्त व्यापक भाव से सुयुक्त परमेश्वर मित्रा आराधन है, वैसा ही अनादि मूल रूप कारण शाखा रूप कारण रूप वृक्ष अर्थात स्थूल होकर प्रलय में छिन्न भिन्न हो जाता है। तो ये बिल्कुल जो आपने प्रकृति और उसका कहा, ये दो तीन क्लैरिफाई पे प्रकृति भी परमात्मा अनादि प्रकृति भी है, वो भी उसमें लिखा हुआ। एक एक दो और प्रश्न मैं सुनाता हूँ जो बड़े इंटरेस्टिंग हो गए। जगत के कारण कितने होते हैं? ये है तीन तीन कारण होते हैं। उत्तर है एक निमित्त, दूसरा उपादान, तीसरा साधारण। निमित्त कारण उसको कहते हैं जिसके बनाने से कुछ ना, कुछ बने, ना बनाने से ना बने, आप स्वयं नहीं बने,
ठीक, बिल्कुल।
दूसरों को प्रकार पर, प्रकारांत बना देवे। अच्छा, दूसरा उपादान कारण उसको कहते हैं जिसके बिना कुछ ना बने, वही अवस्थागत रूप होके बने बिगड़े भी, वो उपादान है। साधारण कारण उसको कहते हैं जो बनाने में साधन और साधारण निमित्त हो।
ठीक,
ये तीनों की डेफिनेशन उसमें दी हुई है। अच्छा, निमित्त कारण दो प्रकार के होते हैं। एक, सब सृष्टि को कारण से बनाने, धारने और प्रलय करने तथा सबकी व्यवस्था रखने वाला मुख्य निमित्त कारण परमात्मा है,
ठीक।
निमित्त। दूसरा, परमेश्वर की सृष्टि में से पदार्थों को लेकर अनेक विधि कार्यांतर बनाने वाला साधारण निमित्त कारण जीव है।
बंद कर लैपटॉप।
तो ये बड़े इंटरेस्टिंग यहाँ प्रश्न उत्तर दिए हुए हैं, जो आपको, आपने जो कहा उसको एक, एक मतलब एक लिख, लिख, लिखित रूप से क्लियर है वो जो आपने सब कहा, बिल्कुल आपने स्पष्ट कहा। लेकिन वो थोड़ा सा कहीं होता कि मनुष्य बोलता भाई ये अपने से कह रहे हैं या बिल्कुल आपने बिल्कुल शास्त्रार्थ के मुताबिक कहा। बोले जगत के बनाने में परमेश्वर क्या क्या प्रयोजन, प्रयोजन क्यों उसने सृष्टि क्यों बनाई भैया? बोले नहीं बनाने में क्या प्रयोजन था? उत्तर यही मिलता है। और आदि आदि काल से होता रहा है। उसका बीज पहले था या वृक्ष? आदमी पहले कहते हैं पहले अंडा हुआ था ना मुर्गी। उसका उत्तर भी सत्यार्थ प्रकाश में दिया हुआ है। बीज लिखा हुआ बीज, क्योंकि बीज हेतु निदान, निमित्त और कारण इत्यादि शब्द एकार्थवाचक है। कारण का नाम बीज होने से कार्य के प्रथम ही होता है।
ये बिल्कुल एक लॉजिकल कंक्लूजन है, जो बोलते हैं पहले अंडा हुआ था ना मुर्गी, पहले मुर्गी नहीं हो सकती, <laughs> पहले बीज है।
अरे से पहले का
ये उसने रीजन भी दिया, क्योंकि बीज हेतु निदान, निमित्त और कारण इत्यादि शब्द एकार्थवाचक है। कारण का नाम बीज होने से कार्य के प्रथम ही होता है,
बिल्कुल। <laughs>
इसलिए बीज। ये बड़ा अच्छा इन्होंने उत्तर दिया हुआ है। उसका एक और बड़ा अच्छा प्रश्न है, वो ईश्वर साकार है निराकार है, वो तो वैसे कई बार आप सामने हो चुका है। एक और एक अच्छा प्रश्न था, जो कारण के बिना कारण नहीं होता तो कारण का कारण कौन है? एक बड़ा अच्छा प्रश्न है, जो कारण के बिना कारण नहीं होता, बोले there is a cause, without cause nothing happen, cause, there is a theory of causation and effect.
कारण का कारण। या।
फिर हर बिन वजह कुछ कभी नहीं होता। एक मेरा शेर है, वो जहाँ आग है धुआं वहीं होता है।
बेशक।
तो ले, <laughs> लेकिन यहाँ लिखा हुआ है जो कारण के बिना कारण नहीं होता तो कारण का कारण कौन है? तो इसका उत्तर देते हैं, जो केवल कारण रूप ही है वो कार्य किसी के नहीं होते, और जो किसी के कारण और किसी का कार्य होता है वह दूसरा कहलाता है। जैसे पृथ्वी घर आदि का कारण और जल आदि का कार्य होता है, परंतु जो अनादि कारण प्रकृति है वह अनादि है। तो एक, एक, एक थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स आंसर भी कॉम्प्लेक्स, क्योंकि वो थोड़ा ऊपरी ज्ञान है, अंदर भीतर का ज्ञान है, इसलिए इसको थोड़ा सा ए, आ, हम लोग थोड़ा समझने में कई बार मुश्किल होता है।
प्रकृति
तो ये आप बड़ा आनंद आया आपने, क्योंकि ये मेरा बचपन से मैंने ये चालीस पचास साल पहले सत्तर पास पढ़ा था। तो ये, ये, सृष्टि उत्पत्ति मेरा एक मेरा एक मेरा एक बड़ा मेरा एक बड़ा एक इस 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 चैप्टर में मेरा बड़ा शुरू से ही एक इंटरेस्ट रहा है।
सुंदर। सोलह
तो आ, आ, आज भी इसका प्रश्न आते रहते हैं मन में, और कई बार उत्तर
बहुत
मैं ख्याल है गो
भी कई बार संतोष संतोष नहीं कर पाता हमको, लेकिन एक है इंटरेस्टिंग समझे, जितना पढ़ो उतना हम लोग की ना समझ है, थोड़ा बहुत आज समझ आते हैं, थोड़ा फिर समझेंगे।
एक किताब
तो बड़ा आनंद आया आपका। आप आप अगर आप बोलिए, अगर आप भी <laughs> देख रहे हैं, बोलिए कुछ आप।
दी साहब है।
मैं ख्याल है गोकुल जी कुछ कहने वाले हैं, कुछ बताइए।
हाँ गोकुल जी कुछ कहना चाह रहे थे, मैं देख रहा था।
आप आप हमारे कलकत्ता से हैं, बहुत गुरुदेव के सानिध्य में हमेशा बहुत लंबा समय से
हाँ जी, हाँ
जी सर,
है।
जी, हाँ जी।
भी
सभी को प्रणाम।
नमस्कार जी।
ये, ये विषय एक ऐसा है कि मुझे लगता है जब से मानव की सभ्यता बनी है, ज्ञान हुआ है, तब से लेके आज तक इस पर बात होती आई है और निरुत्तर अंत में भी नेति नेति कह के इसको छोड़ देना पड़ता है।
बिल्कुल बिल्कुल होती रहेगी, बिल्कुल
ये और आदमी का स्वभाव है कि इसको जानने की उसको चेष्टा करता ही करता है, ये उसका स्वभाव है।
बिल्कुल
मैं इस पूरे चीज को थोड़ा सा आज के वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य में भी देखने की, समझने की चेष्टा करता हूँ, क्योंकि उपनिषद की जो भाषा है या आज तक के वैदिक साहित्य की किसी भी तरीके से लिखी हुई जो परिभाषा है, वो आज के लड़कों को, आज के बच्चों को हजम नहीं होती। कुछ परिभाषाएं हम लोग बहुत लंबे समय तक पढ़ते पढ़ते हमें याद हो जाती हैं, वस्तुतः हमको याद हो गई है, वो भी हमने समझा है या नहीं समझा ये नहीं कह सकते, पर हमें वे शब्दावली याद हो गई।
हजम नहीं होती।
तो अगर आज के परिप्रेक्ष्य में अगर किसी को ये कहना की बात बढ़े कि कैसे क्या हुई, तो विज्ञान किसी भी चीज की रिवर्स इंजीनियरिंग करता है।
बिल्कुल।
बिल्कुल।
रिवर्स इंजीनियरिंग करता है कि कोई प्रोडक्ट है तो सही, लेकिन उत्पत्ति कैसा हुआ तो उसके बैक जाएगा, बैक जाएगा, बैक जाएगा,
जस्टिफिकेशन है, लॉजिक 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 लॉजिकल मान, लॉजिक मानता है।
हाँ, वो, वो बैक हिस्ट्री में जाना शुरू करता है। तो अगर आज के परिप्रेक्ष्य में किसी को ये बात समझानी पड़े तो हम उसको ऐसे भी समझा सकते हैं कि भाई एक पदार्थ है, दुनिया में दो ही चीज है, जड़ और चेतन। गायत्री महाविज्ञान जब मैंने पढ़ा, और वो मेरा बहुत पसंदीदा सब्जेक्ट रहा है, कि उसमें प्रारंभ में लिखा है कि सृष्टि जब उत्पत्ति हुई, परब्रह्म में एक स्फुरणा हुई, स्फुरणा दो भागों में बटी, एक जड़ और दूसरा संकल्प की शक्ति। अब इस चीज को हजम करने में मुझको बहुत समय लगा कि स्फुरणा क्या होती। हम लोग ने ये सोचा अभी तक पढ़ा है कि ईश्वर ने सोचा कि मैं एक सैनिक हो जाऊं, ईश्वर ने कल्पना करी एक सैनिक हो जाऊं। और जब भी हम लोग ऐसा कुछ सोचते हैं तो दिमाग में ऐसे आता है जैसे हम और आप कल्पना करते हैं वैसे ईश्वर नाम की भी कोई चीज कल्पना कर दी।
बिल्कुल बिल्कुल।
जबकि स्थिति यह है कि अव्यक्त से व्यक्त की उत्पत्ति, कंसेप्ट है कि जो कुछ नहीं था उसमें से कुछ निकला। तो इसको शब्दों में, तो क्यों शब्दों में जब भी उत्तर देंगे तो व्यक्त हो जाएगा, तो ये व्यक्त में नहीं होगा। तो फिर उसमें जब पढ़ा कि जब हुआ तो दो चीजें बनी, एक चेतन बना इसको एनर्जी कह लें, और एक पदार्थ बना जिसको जड़ का विज्ञान कह लें।
जड़
पदार्थ जड़ का विज्ञान फिर पंच तत्वों के रूप में बना, और जो चेतन का विज्ञान था, संकल्प शक्ति थी, वो सत रज तम की तीन शक्तियों के रूप में बनी, और फिर इनके परमुटेशन कॉम्बिनेशन से पूरी सृष्टि बनती गई। उसका अलग अलग उपनिषदों में बहुत तरह से व्याख्यान आता, पर एक नटसेल में अगर एक बात को कही जाए तो यहाँ तक बात मेरे को लॉजिकली समझ में आई, समझा सकती। अब रिवर्स इंजीनियरिंग की बात जो कर रहे थे वो कैसे हो सकता है कि एक पदार्थ के सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल हम लोग ने समझा अणु, अणु को भी तोड़ेंगे तो उसके अंदर में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन घूम रहे हैं और उसके अंदर में न्यूक्लियस है, और उस न्यूक्लियस को भी जब तोड़ा जाता है तो उसके अंदर में कुछ नहीं होता है, केवल एक स्पंदन होता है, वाइब्रेशन होते हैं, एनर्जी होती है।
तो उस एनर्जी को हम उस परब्रह्म की संकल्प शक्ति कह सकते हैं। यानी उस एनर्जी से कभी एटम बनने होंगे, एटम का घनीभूत रूप कोई पदार्थ बना होगा, क्योंकि जब रिवर्स करेंगे तो उल्टे वैसे ही जाएंगे। कई कोई भी पदार्थ है तो एटम का समुच्चय है, उसको तोड़ते तोड़ते वहां जाते हैं। और तो जब बना होगा तो भी जब वो जो एनर्जी है जो न्यूक्लियस के तोड़ने से आ रही है वो तो अव्यक्त है, उसका तो कोई रूप नहीं है। तो यानी वो एनर्जी जब कंडेंस्ड हुई तो एक एटम बना होगा, और जब एटम, बहुत सारे एटम जब एक साथ कंडेंस्ड होकर कंसोलिडेट हुए होंगे तो पदार्थ बना होगा। तो धीरे धीरे इस प्रकार से पदार्थ की रचना हुई। यानी आज भी हर पदार्थ के अंदर में वो चैतन्य सत्ता घुली हुई है जो कि एटम के न्यूक्लियस के रूप में। तो जब मैंने महाविज्ञान को पढ़ा और उसमें से जब चीजों को चर्चा हुई और विचार, तो ये ये एक ऐसा मुझे थ्योरी समझ में आई कि मैं आज किसी भी स्टूडेंट को अगर ये कहा जाए कि भाई तुम रिवर्स इंजीनियरिंग कर लो और देखो क्या मिलेगा, तो उल्टा चल करके यहाँ पहुंचे। अब जब सृष्टि बनी होगी तो ऐसे ऐसे क्रम से बनी होगी, तो ये बात तो समझ में आती है। तो हम लोग को मुझे लगता है कि कुछ आज के टर्मिनोलॉजी को भी यूज करने का कुछ तरीका खोजना चाहिए ताकि नई पीढ़ी जो है वो उसको पा सके।
मतलब बिल्कुल आप, आपने बिल्कुल ये सही कहा, क्योंकि आ, मैं जो पचास साल पहले ये पढ़ा था तो मुझे सता, मैंने एक विश्वास कर, आज मैं ये पढ़ता हूँ तो मुझे एक अजीब सा लग रहा है। जैसे एक प्रश्न है यहाँ भाई, जो अवरोध है तो है, बोले उस परमेश्वर और प्रकृति से आकाश, अवकाश अर्थात जो कारण स्वरूप द्रव्य सर्व फैल रहा है उसको इकट्ठा करने से उत्पन्न हो रहा है। वास्तव में आकाश की उत्पत्ति नहीं होती, क्योंकि बिना आकाश के प्रकृति और परमाणु कहाँ ठहर सके। आकाश के पश्चात वायु, वायु के पश्चात अग्नि, अग्नि के पश्चात जल, जल के पश्चात पृथ्वी, पृथ्वी से औषधि, औषधि से अन्न, अन्न से वीर, वीर से पुरुष अर्थात शरीर उत्पन्न होता है। यह आकाश आदि क्रम से और छांदोग्यों से अनादि, जलादि क्रम से सृष्टि, वेदों में कहीं पुरुष कहीं हिरण्यगर्भा आदि से मीमांसा में, ये सब आज की दृष्टि में अलग लगता है। ये क्या है? मतलब कि एक जो आपने कहा ना रिवर्स इंजीनियरिंग करके ही हम अपने आप को इससे इस पढ़ने से आजकल लगता है ये, ये एब्स्ट्रैक्ट है, एब्स्ट्रैक्ट है, ऐसा लगता है।
इसको इसको मैंने जिस तरीके से समझा अपने आप को समझा,
हाँ एग्जैक्टली एग्जैक्टली वही है, और कोई तरीका नहीं है अपने आप को आज की तारीख।
वो वो मैं वो
देखो मैं, हम पचास साल पहले भी मैं था, आज भी मैं हूँ, लेकिन आज बिल्कुल अलग स्तर है एक का, और क्योंकि विज्ञान आ चुका है।
उसमें पहली बात है कि हम इस आकाश को ये आकाश मानते हैं, वायु को मतलब ये वायु मानते हैं, जल को हम पानी मानते हैं, अग्नि को हम फायर मानते हैं, जबकि ये शब्दावलियां इस रूप में नहीं है।
हाँ ब्रह्मांड है पूरा
इसके इसके पीछे की जो इसके पीछे जो चेतन सत्ता काम कर रही है, जब मैंने पहली बार जन्म दिवस पालन करने की जब बात वो बात कर्मकांड सीखा और उसमें पंच तत्वों की विवेचना करी, तो मैं मन मन सोचा कि गुरुजी बड़े स्मार्ट आदमी हैं, हर तत्वों का कोई गुण बता दिए और बता दिए इसका ये गुण होता है, ये समझा दिया समझा दिया।
इस रूप में।
लेकिन जब बाद में इसको पढ़ा तो एक ये कॉन्सेप्ट आया कि पहले जो भी चीज आज धरती पर प्रत्यक्ष रूप में है वो पहले अप्रत्यक्ष थी, यानी पहले वो चेतन थी, वहां से वो जड़ में कन्वर्ट हुई। तो यानी गुण जो है, गुण उसका, उसकी जो संकल्प शक्ति उसको कह लीजिए, वो अप्रत्यक्ष रूप में वो गुण है,
ल, ल, जो लक्षण है, हर चीज के लक्षण है,
लक्षण है वो। अब पदार्थ हमको दिखता है, तो अगर, अगर इन पंच तत्वों को पहले तो इनको इस तरह के आकाश, पृथ्वी, जल, इससे तो हमको अलग हो जाना पड़ेगा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल
अब ये सोचें कि जब कुछ नहीं था तो आकाश मतलब एम्प्टी स्पेस, ठीक है, कोई भी दो पदार्थ के बीच में जो जगह है वो आकाश। तो दो परमाणुओं के बीच में जो एटम, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन के बीच में भी जो चीज है वो आकाश। तो खाली आकाश था, और उस आकाश के अंदर में जब, जब जड़ शक्ति यानी परमाणु शक्ति बनी, तो परमाणुओं का यानी वो चेतना जब कंडेंस्ड हुई तो परमाणु बने, और परमाणुओं के मूवमेंट से वायु बनी।
बिल्कुल।
परमाणुओं का जब मूवमेंट हुआ तो वायु बनी। वायु के अंदर में परमाणुओं के वायु के चलने से जो फ्रिक्शन पैदा हुआ, उस फ्रिक्शन से एक ऊर्जा पैदा हुई, उसको अग्नि नाम दिया। अग्नि का मतलब कभी भी आग नहीं हो सकता, अग्नि मतलब एक ऊर्जा है, ऊर्जा के रूप में अग्नि को लिया गया है, एनर्जी है।
एनर्जी है,
क्योंकि अगर मैटर के एंगल से भी देखें तो मैटर की जो पांच अवस्था, पहले तो तीन अवस्था कहते थे, सॉलिड, लिक्विड, गैस, पर अब पांचवी अवस्था, पांच अवस्था तक भी बात आई, तो चौथी स्टेज जो है प्लाज्मा है, ठीक है।
प्लाज्मा, प्लाज्मा, प्लाज्मा है।
तो प्लाज्मा जो चौथी स्टेज है, तो प्लाज्मा क्या है? जब प्लाज्मा का विज्ञान समझने का प्रयास किया तो वो, क्योंकि अग्नि जो है, जिसको हम ज्योति कहते हैं, अग्नि कहते हैं, फायर कहते हैं, दीपक की लौ कहते हैं, वो ना तो सॉलिड है, ना लिक्विड है, ना गैस है, वो तो कुछ भी नहीं है। तो वो, वो प्लाज्मा स्टेट, जहां पे कि गैस को बहुत ज्यादा जब गर्म किया जाता है तो उसके आयंस, फ्री आयंस होकर के घूमते हैं, और वो उनमें जो चार्ज उत्पन्न होता है वो एक रोशनी उत्पन्न करता है, वो आयंस कहलाता है।
एक, एक और यहाँ प्रश्न है, जो, जो ये जो, थ्योरी एवोल्यूशन है।
मैं एक, एक मिनट इन पांचों, पांचों की लिंक को मैंने कैसे समझा उस बात को रखूं, जो बहुत सारे लोगों की चर्चा से मेरे पास में भी आया, कि मेरी भी अपनी सोच नहीं है, बहुत जैसे अभी आप मीटिंग में बैठा, कई जगह बैठा था, तो परमाणुओं के फ्रिक्शन से जो ऊर्जा पैदा हुई उसको अग्नि कहे, और अग्नि जब कंडेंस्ड हुई तो वो पानी में बदली।
हाँ, हाँ जी।
अब पानी कंडेंस हुआ तो पदार्थ, अग्नि कंडेंस हुई तरल में बदली, यानी भाव जगत में आई, और कंडेंस हुआ तो
पानी में भी तो इसका मतलब ऑक्सीजन भी थी, हाइड्रोजन भी थी।
हाँ, दोनों थे, दोनों के मिलने से ही अग्नि होती है, दोनों के मिलने से ही अग्नि होती है, दोनों ही अग्नि के उत्पादक कारक है।
हाँ।
तो जब उसको मैं उस थोड़ा सा, हालांकि मैं फिजिक्स का विद्यार्थी नहीं हूं, पर गुरुदेव का साहित्य पढ़ते पढ़ते कुछ वैज्ञानिक दृष्टिकोण से सुनने समझने की इच्छा पैदा हो गई। और आप जैसे मतलब रिसर्च स्कॉलर से मुलाकात कहीं कहीं होती रहती है, तो उसमें ये मिला
नहीं नहीं, ये तो क्योंकि कुछ ऐसा लगता है कि हम कुछ जानते नहीं है भाई, जि- जितना अंदर जा रहे जो, लेकिन इसको कोई लॉजिकल बात आती है तो कई बार आदमी सोचता है भाई ये अ, इस पे विश्वास किया नहीं, नहीं, ना विश्वास की बात ही नहीं है, क्योंकि ये अनादि से आ रहा है।
ना,
जब वेद संगत है तो ना विश्वास की बात ही नहीं है।
वेदों की टर्मिनोलॉजी दूसरी थी, आज की टर्मिनोलॉजी दूसरी है। हमको उसके नियरेस्ट कोई टर्मिनोलॉजी खोज के लानी पड़ेगी, तब आज की जनरेशन कुछ उसको सीख पाएगी, जान पाएगी।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली। अब जहाँ अब जहाँ एक प्रश्न है, मनुष्य की सृष्टि प्रथम हुई या पृथ्वी आदि की? या लिखा है पृथ्वी आदि की, क्योंकि इस पृथ्वी आदि के बिना मनुष्य की स्थिति और पालन नहीं हो सकता था। सृष्टि की आदि में एक या अनेक मनुष्य प्राप्त हुए, उत्पन्न किए गए या क्या अनेक, क्योंकि जिन जीवों के कारण ऐश्वर्य सृष्टि पृथ्वी में होते थे उनका जन्म सृष्टि की आदि में ईश्वर होता था। ये जो रू-, ये जो आत्माएं हैं ये अनादि काल से हैं, ये कहीं गई नहीं कहते।
हम्म
उन्होंने दोबारा जन्म लेना था,
हम्म
उन्होंने ही जन्म लिया ये।
हम्म
Because matter, this energy indestructible, it can never be produced nor it can be destroyed, it can transform from one, one form to another.
हाँ, industry right, one form to another form, right, एकदम सही बात।
तो एक बार ये जो अगर हमारी अगर आत्मा की एक एनर्जी है, अनविजिबल एनर्जी और अनडिस्ट्रक्टेबल एनर्जी है, तो ये एनर्जी कहीं ना कहीं, जैसे अब आप जो बोले हैं ये एनर्जी है ब्रह्मांड में फैल गई, तो इंडिस्ट्रक्टेबल है ये।
हम्म हम्म हम्म, हम्म।
तो ये, ये वही वाली बात, पहले भी ऐसे था, आगे ये अब खत्म भी हो जाएगा, फिर आगे ऐसा ही होगा। चंद्रमसौ सूर्य, सूर्य में हो चंद्र धाता वाली बात है एग्जैक्टली।
बिल्कुल सही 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 सही।
वो जो है ना एक मिनट,
देव ऋषि जी, देव ऋषि जी एक ऐसा सब्जेक्ट है कि जिसके हम आ- अब से लेके अगले सोपान तक बोल सकते हैं,
बिल्कुल बिल्कुल। नहीं ये इंटरेस्टिंग है, जी बुकर जी आया है ना कि सूर्य चंद्रमा दाता यथा पूर्व में कल्प यत पृथ्वी अंतरिक्षम अथो दाता, ये सब उसी का ही है।
क्योंकि हाँ जी जी जी, बस बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो इसलिए ना, हाँ एग्जैक्टली एग्जैक्टली। और आज देख लिए आप कितना सौभाग्य है कि एक, एक एक्सटेम्पोर एक इशू आया उसके ऊपर हमारे गुरुजी ने एक 25-30 मिनट का एक व्याख्यान दिया और उसके बाद अब बहस देखिए ऐसी चल रही है कि ये 20-25 घंटे भी चल सकती है, क्योंकि ये विषय ऐसा है सर।
मुकेश जी बिल्कुल भी सही है।
विषय तो आपने शुरू, आपने शुरू में ही कहा कि पहले अंडा आया या मुर्गी आई, ये एक सॉल्व अब तक ये सॉल्व नहीं हो पाया, हालांकि लोगों ने अपने अपने वो हैं। <clears throat> तो चलिए खैर, सृष्टि की रचना क्यों, कब और कैसे हुई, ये प्रश्न अब नहीं है, ये मानव जाति के लिए एक अनबूझ पहेली शुरू से ही है। और इसके अतिरिक्त इस प्रश्न की एक विशेषता ये भी है या महत्व भी है कि विज्ञान, धर्म, विचार, इसका उत्तर सब देने को तैयार होते हैं, लेकिन अल्टीमेटली कोई नहीं दे पा रहा है। और जैसा कि कालरा सर ने कहा कि जैन कुछ और कहते हैं, बौद्ध कुछ और कहते हैं, ईस कुछ और कहते हैं। अच्छा, ब्रह्मांड की उत्पत्ति कब हुई, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात तो यह है कि उत्पत्ति हुई क्यों। आप देखिए ना, हुई क्यों, क्योंकि अच्छा इसका भी केवल दो दिशाएं हो सकती हैं। पहली बात तो कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति किसी कारण विशेष से हुई या किसी प्रयोजन से हुई, और दूसरा बिना किसी कारण के हुई। और यदि हम पहला सोचते हैं कि भाई किसी उद्देश्य से हुई है, तो हमें किसी ऐसी चेतना या बुद्धि या कल्पना करनी पड़ेगी जिसमें ब्रह्मांड की उत्पत्ति का प्रयोजन हमारे सामने आए, और यदि नहीं हुई है तो नहीं है। तो इसलिए सर हिंदू धर्म के अनुसार सृष्टि अनादिकाल से और आरंभ विलय का विषय रहा है, और ये ऐसा ही रहेगा।
बस अनादिकाल से है बस।
और आपको पता ही है कि जैसे जब कहा गया है कि सत्ता जो है ये सारी की सारी ईश्वर की है, और ब्रह्मा जी ने सृष्टि रचने का जब दृढ़ संकल्प लिया तो उनके मन में, मन से मरीचि, नेत्रों से अत्रि, मुख से अंगीकार, कान से पुलस्त्य, नाभि से पुलह, हाथ से क्रतु, त्वचा से भृगु, प्राण से वशिष्ठ, अंगूठे से दक्ष और गोद से नारद जी को उत्पन्न कर दिया कि जाओ मैंने ये सृष्टि का उत्पादन कर दिया है, अब तुम इसमें एंजॉय करो या झेलो या मत झेलो। तो खैर आज का जो कारण, आज का जो आज का ये एक्सटेम्पोर कालरा सर का लिया हुआ व्याख्यान था, बहुत ज्ञानवर्धक रहा, और इसके लिए कालरा साहब को और अरविंद भाई साहब को और आप विशेष रूप से बाद में जो एक्सटेम्पोर आपने ऋषि साहब ने कहा, उद्बोधन किया, उसके लिए और गोकुल साहब सबका बिल्कुल बिल्कुल आपका बहुत बहुत आभार।
मुकेश जी
जी अरविंद जी।
धन्यवाद।
बाकी जी आज एक विशेष बात यह रही कि आज डॉक्टर भदौरिया साहब की वो था उद्बोधन, और वो छः पाँच पे हमको फोन कर रहे हैं कि हम नहीं ले पा रहे, नॉर्थ ब्लॉक में फंस गए हैं।
हाँ हाँ जी
ये गुरुदेव की कृपा ही मानिएगा कि एक्स्ट्रा बोर मतलब आपको कोई चीज कहनी थी मतलब, तो आपको सुनते हुए।
जी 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 जी। और देखो वो भी ओवर टाइम तक चल, ओवर टाइम तक चलती रही।
हम्म,
जी, एक आगे ये भी एक अग-, अगला क्रम में शायद हम ये भी सुने, जैसे कहा जाता है कि ह-, सृष्टि एक बार फिर खत-, कई बार खत्म हुई, कई बार आई, कई बार खत्म हुई, कई बार आई, तो ये जो ये भी चलता है, इसका भी कुछ मिस्ट्री है, क्या है?
ये तो क्वेश्चन भी है तो था ही, वो तो आए प्रलय आती है सृष्टि की, ये पृथ्वी की हुआ है, आयु कितनी है, सब लिखा हुआ है।
बिल्कुल बिल्कुल। वो साइकिल पूरा हो जाएगा तो खत्म हो जाएगी, उसके बाद फिर नई सृष्टि हो जाएगी।
खत्म हो जाएगी, फिर से फिर से वही शून्य होगा और शून्य से फिर
चलिए धन्यवाद आदरणीय,
जी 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 जी।
धन्यवाद आदरणीय भागी शर्मा जी, धन्यवाद आदरणीय प्रोफेसर डॉक्टर R.K. Kalra साहब, आपने समय निकाल समय दिया। और जैसा कि एक विचार के साथ तो तीन बार ओम के साथ अपनी बात को समाप्त करते हैं। आज का विचार बहुत छोटा सा है, बहुत मार्मिक है, बहुत समझने वाला है। आज का विचार, अब किसी से उलझने का मन नहीं करता, अब किसी से उलझने का मन नहीं करता, आप सही मैं गलत, बस बात खत्म।
ना।
क्या बहुत, बहुत सुंदर, <laughs> बहुत सुंदर।
<laughs> आइए तीन बार ओम का विचार करते हैं।
ओ
ओम,
ओम,
ओ
ओम,
ओम,
ओम, ओम।
शांति।
शांति
शांति शांति शांति।
शांति शांति। सभी को प्रणाम।
सभी को प्रणाम प्रणाम।
प्रणाम।
द्यौः शान्तिरन्तरिक्षं शान्तिः पृथिवी शान्तिरापः शान्तिरोषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिर्विश्वे देवाः शान्तिर्ब्रह्म शान्तिः सर्वं शान्तिः शान्तिरेव शान्तिः सा मा शान्तिरेधि। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।